देखो बच्चों, ये क्वेश्चन हमें करना है, है ना, अच्छा क्वेश्चन है। देखो ध्यान दे क्या है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ दिस, है ना, इस पूरे की हमें मैक्सिमम वैल्यू चाहिए और x दिया है वन से लेकर के थ्री के बीच में, है ना। देखो x की वैल्यू वन से थ्री तक दी है, उसकी वजह यह है जिससे रूट के अंदर का टर्म डिफाइन हो पाए, है ना। x की वैल्यू देखो वन से लेकर थ्री तक दी गई है और उसकी वजह क्या है, <clears throat> जिससे ये रूट के अंदर का टर्म डिफाइन हो पाए। देखो जैसे <clears throat> अगर हम रूट के अंदर के टर्म को, है ना, पॉजिटिव करें, रूट के अंदर के टर्म को पॉजिटिव करें तो क्या होगा, देखो x माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, लेसर इक्वल टू जीरो, तो x माइनस वन और x minus three lesser equal to zero, तो x क्या हो गया बोलो, वन से लेकर के थ्री तक। देखो तभी इन्होंने x ऐसा दिया है जिससे रूट के अंदर का टर्म पॉजिटिव हो, क्योंकि रूट के अंदर का टर्म पॉजिटिव होगा तभी ये सब कुछ डिफाइन हो पाएगा। <clears throat> देखो ध्यान दो, देखो यहां पर क्या है, इस पूरे की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए। देखो एक काम करते हैं, देखो जैसे अब देखो अच्छा क्वेश्चन है, अगर हम इसका स्क्वायर वगैरह ओपन करने में लग जाएं, देखो क्या है ना, जैसे ये एक पॉजिटिव टर्म है और ये एक पॉजिटिव टर्म है, है ना। अब इसकी मैक्सिमम वैल्यू पता नहीं कौन से पॉइंट पर आए और इसकी मैक्सिमम वैल्यू भी पता नहीं कौन से पॉइंट पर आए। अगर दोनों की मैक्सिमम वैल्यू सेम पॉइंट पर आ गई तब तो क्वेश्चन हो जाएगा आसानी से, है ना। जैसे मान लो इसकी मैक्सिमम वैल्यू किस पॉइंट पर आती है नहीं मालूम, इसकी मैक्सिमम वैल्यू किस पॉइंट पर आती है नहीं मालूम। अगर दोनों की मैक्सिमम वैल्यू सेम पॉइंट पर आ जाती है तो हम क्या करेंगे, मतलब x की सेम वैल्यू के लिए ये भी मैक्सिमम हो जाए ये भी मैक्सिमम हो जाए तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखो दोनों पॉजिटिव फंक्शन है, है ना, दोनों पॉजिटिव फंक्शन है। अगर x की सेम वैल्यू के लिए दोनों मैक्सिमम हो जाएं तो कोई समस्या नहीं। मैंने बताया था आपको दो फंक्शन का सम है और अगर सेम पॉइंट पर दोनों मैक्सिमम हैं तो आप मैक्सिमम वैल्यू डायरेक्ट निकाल सकते हो। देखो चेक करें, जैसे यहां पर देखो क्या है कि ये फंक्शन है ना, देखो ये हम चाहते हैं मैक्सिमम हो, तो अगर ये मैक्सिमम होगा तो रूट के अंदर के टर्म को मैक्सिमम होना पड़ेगा। देखो रूट के अंदर का टर्म क्या है, देखो रूट के अंदर का टर्म ये है ऐसे। एक्चुअली देखो रूट के अंदर जो है वो एक क्वाड्रेटिक है जो ओपनिंग डाउन है, है ना। अब ओपनिंग डाउन क्वालिटी का देखो इसका वर्टेक्स देखा जाए, डी बाई डी एक्स निकालेंगे तो minus two x plus four बराबर जीरो, तो x इक्वल टू टू हो गया, ठीक। अब x की वैल्यू टू अगर रख दें, देखो y क्या हो गया, minus four plus eight minus three, देखो y की वैल्यू हो गई वन, है ना। तो इसका मतलब देखो क्या हुआ, इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू वन होगी जो वर्टेक्स वाले पॉइंट पर होगी, है ना। इस फंक्शन की देखो जो मैक्सिमम वैल्यू है, देखो वो ऐसे करके ये टू वन पॉइंट होगा और एक ग्राफ इसका कुछ ऐसे करके जाएगा। तो इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू वन होगी जो x इक्वल टू टू पर होगी, ध्यान दो, है ना। तो अगर हम x इक्वल टू टू रखेंगे तो इसकी वैल्यू वन मिल जाएगी, है ना। One plus four, one plus four मतलब फाइव का स्क्वायर, है ना। देखो क्या होगा, ये फंक्शन टू पर अपनी वैल्यू मैक्सिमम ले रहा है तो पूरा फंक्शन भी टू पर ही मैक्सिमम वैल्यू लेगा। अच्छा देखो ये कब मैक्सिमम होगा, देखो ध्यान दो, जैसे x है वन से थ्री तक, है ना, तो क्या होगा देखो x माइनस फाइव का होल स्क्वायर, देखो जैसे ये फंक्शन है ना, अगर हम y बराबर x माइनस फाइव का होल स्क्वायर इसका ग्राफ बनाएं तो देखो इसका वर्टेक्स फाइव पर होगा, फाइव कॉमा जीरो पर, और एक ग्राफ कुछ ऐसे करके जाएगा, फाइव कॉमा जीरो पर इसका वर्टेक्स होगा। x कहां से कहां लेना है, देखो वन से लेकर के थ्री तक लेना है। देखो क्या हुआ, अगर हम x को वन लेंगे तो वन पर देखो इसकी वैल्यू हो जाएगी सिक्सटीन और वो मैक्सिमम होगी। देखो x जा रहा है वन से टू तक, तो क्या होगा देखो x बराबर वन लेने पर इसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी, है ना, जबकि x बराबर टू लेने पर इसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी। समस्या देखो ये आ रही है, है ना। तो क्या हो रहा है देखो x बराबर ऐसे x वन से फाइव तक जा रहा है, इसका ग्राफ बनाओ वन से थ्री के बीच में देखो x को वन लोगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी देखो यहां पर सिक्सटीन, x को वन रखो, x को थ्री रखोगे तो देखो वैल्यू क्या हो जाएगी फोर। तो देखो ये इतना पार्ट देखना है ग्राफ का वन थ्री के बीच का, तो इसके बीच में वन पर इसकी वैल्यू मैक्सिमम है जो कि सिक्सटीन है, है ना। जबकि इसकी वैल्यू मैक्सिमम कहां पर है बोलो, टू पर है, है ना। देखो जैसे अगर फॉर एग्जांपल हम x को टू ले लें, x को टू ले लें, देखो ये वाला फंक्शन क्या बनेगा, ये बनेगा वन, वन का under root one, one plus four का होल स्क्वायर, और अगर x को टू लेंगे तो क्या होगा देखो माइनस थ्री का स्क्वायर, तो सिक्सटीन प्लस नाइन यानी कि ट्वेंटी फाइव। अच्छा मान लो अगर हम x को वन ले लें, देखो अगर हम x को वन ले लें तो देखो यहां से क्या होगा, x को वन लेने से देखो यहां पर क्या होगा, अगर हम x को वन ले लें, ठीक है, तो देखो समस्या क्या हो रही है, ये अपनी मैक्सिमम वैल्यू टू पर ले रहा है और ये अपनी मैक्सिमम वैल्यू वन पर ले रहा है, इसलिए सवाल ऐसे नहीं हो पाएगा। अगर दोनों फंक्शन अपनी मैक्सिमम वैल्यू सेम पॉइंट पर लेते तो इस सवाल को कर सकते थे, है ना। ये मैक्सिमम वैल्यू टू पर ले रहा है, ये मैक्सिमम वैल्यू वन पर ले रहा है, तो इस मेथड से क्वेश्चन ये नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमने ऐसे क्वेश्चन पहले किए थे लेकिन और इसी मेथड से किए थे, है ना। दो फंक्शन का सम है, दोनों पॉजिटिव है, लेकिन सेम पॉइंट पर मैक्सिमम वैल्यू लें तो ठीक है, नहीं ले रहे। अब देखो कैसे करना होगा इस क्वेश्चन को, एक और तरीका हमें देखो यहां पर लगाना होगा, ध्यान दो, क्योंकि ये फंक्शन सेम पॉइंट पर मैक्सिमम नहीं हो रहे हैं। मैंने सवाल आपको कराए थे कि अगर सेम पॉइंट पर मैक्सिमम होते हैं तो फंक्शन की मैक्सिमम, या अगर सेम पॉइंट पर मिनिमम होते हैं तो फंक्शन की मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। देखो अब जैसे इस क्वेश्चन को एक और तरीके से करना पड़ेगा। देखो अच्छा क्वेश्चन है, क्या करेंगे, देखो इसको y के बराबर मान लिया जाए, minus three plus four x minus x का स्क्वायर, इसको y मान लिया जाए, स्क्वायर कर दिया जाए, तो minus three plus four x minus x square एक तरफ किया जाए, x square plus y square minus four x plus three बराबर जीरो। देखो क्या है, एक्चुअली ये एक सर्कल का इक्वेशन। देखो क्या होता है, हम लोग कोऑर्डिनेट में ये सर्कल का इक्वेशन पढ़ते हैं ऐसे करके, है ना। ये कोऑर्डिनेट में सर्कल का इक्वेशन होता है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो, ठीक है। अगर ये सर्कल है तो इस सर्कल का सेंटर होता है minus g comma minus f और इसका रेडियस होता है under root g square plus f square minus c. देखो जैसे इसमें देखें तो क्या हुआ, देखो x, x का कोएफिशिएंट क्या है बोलो टू जी। देखो यहां पर टू जी बराबर माइनस फोर, तो g बराबर क्या हो गया माइनस टू। देखो y का कोएफिशिएंट होता है टू एफ, इसमें टू एफ नहीं है तो f की वैल्यू जीरो, और देखो c बराबर क्या हो गया थ्री, है ना। देखो क्या किया two g x plus two f y, देखो x, x का कोएफिशिएंट टू जी और यहां पर कितना माइनस फोर, तो टू जी बराबर माइनस फोर, जी बराबर माइनस टू। वाई का कोएफिशिएंट टू एफ, देखो y का टर्म नहीं है तो f हो गया जीरो, और कांस्टेंट टर्म देखो c क्या हो गया थ्री, ठीक। देखो इसका सेंटर क्या हुआ, इसका सेंटर हो गया माइनस जी माइनस एफ यानी कि टू कॉमा जीरो, और रेडियस क्या हो गया under root g square plus f square minus c, तो रेडियस देखो वन। तो देखो कहने का मतलब ये है कि ये जो सर्कल है ये एक ऐसा सर्कल है जिसका कि सेंटर है देखो टू कॉमा जीरो यहां पर, और रेडियस क्या है बोलो वन। देखो ये ऐसा कुछ सर्कल है ऐसे करके, देखो ये ऐसा सर्कल है, है ना। इस सर्कल का देखो सेंटर है टू कॉमा जीरो और रेडियस क्या है बोलो वन। देखो ये इस सर्कल का सेंटर है, ये रेडियस। देखो ध्यान दो, जैसे अगर हम ध्यान दें तो ये क्या है, देखो जैसे x माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस ये y माना है, तो देखो ये क्या हो गया y प्लस फोर का स्क्वायर, x माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस y प्लस फोर का स्क्वायर। देखो एक्चुअली क्या है, इसको ध्यान से देखो तो ये एक्स वाई और फाइव माइनस फोर के बीच का डिस्टेंस है ये, बल्कि उसका स्क्वायर है। X कॉमा वाई और फाइव कॉमा माइनस फोर के बीच की डिस्टेंस का ये स्क्वायर है। अच्छा ये एक्स वाई देखो अगर हम दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकालें तो क्या आएगा, under root of x minus five का स्क्वायर वाई प्लस फोर का स्क्वायर ये आएगा। लेकिन देखो रूट नहीं है, ये उसका भी स्क्वायर है, यानी इन दोनों के बीच की डिस्टेंस का ये स्क्वायर है। मतलब हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, मतलब हमें एक्स वाई और फाइव माइनस फोर के बीच की डिस्टेंस की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए। मतलब अगर हम इस पॉइंट को P मान लें और इसको Q मान लें, देखो तो एक्चुअली ये PQ का स्क्वायर है जो हमें यहां पर ये दिया गया, क्योंकि देखो ये है y प्लस फोर का स्क्वायर, ये x माइनस फाइव का स्क्वायर है ना, तो ये पॉइंट P है, ये Q है, तो PQ डिस्टेंस का स्क्वायर करोगे तो ये है, मतलब हमें PQ डिस्टेंस के स्क्वायर की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए। देखो ये P पॉइंट कहाँ है, P पॉइंट देखो ये यहां से आया, ये सर्कल से आया, मतलब P point X Y, X Y का मतलब सर्कल के ऊपर कोई पॉइंट, मतलब हमें एक पॉइंट चाहिए सर्कल के ऊपर और एक पॉइंट देखो ये है फाइव माइनस फोर, देखो फाइव माइनस फोर यहां कहीं होगा ऐसे करके, तो हमें फाइव माइनस फोर और देखो ये हमारा सर्कल है, सर्कल के ऊपर कोई भी पॉइंट एक्स वाई हो सकता है, सर्कल के ऊपर देखो कोई भी पॉइंट एक्स वाई हो सकता है, तो हम चाहते हैं एक्स वाई और इसके बीच की डिस्टेंस मैक्सिमम हो, तो इसका मतलब देखो ये हुआ कि हम अपने एक्स वाई को यहां कहीं लेंगे, यहां कहीं। अगर एक्स वाई को देखो ये सेंटर हो गया, बिल्कुल डायमेट्रिकली अपोजिट लेंगे, है ना, तो ये डिस्टेंस सबसे ज्यादा होगी। ये पॉइंट ऐसा पॉइंट है जो इस पॉइंट से सबसे दूर है और देखो ये सर्कल के ऊपर भी है, तो हमें सर्कल के ऊपर ऐसा पॉइंट चाहिए जो फाइव कॉमा माइनस फोर से सबसे ज्यादा डिस्टेंस पर हो, है ना। तो इसका मतलब हमें एक्चुअली ये हमारा P है और ये Q है, तो हमें ये PQ का स्क्वायर चाहिए, PQ का स्क्वायर। देखो जैसे मान लो ये C है, अगर हम ये QC डिस्टेंस निकालें तो क्यूसी क्या हुआ, under root five minus two का square plus minus four minus zero का स्क्वायर। देखो under root nine plus sixteen तो क्या हो गया बोलो फाइव, ये क्यूसी हो गया। अच्छा सीपी, सीपी क्या है देखो सर्कल की रेडियस तो वन, तो देखो ये पी क्यू डिस्टेंस क्या हो गया, पी क्यू डिस्टेंस हो गया five plus one, five plus one है ना। देखो ये क्यू सी डिस्टेंस, दो पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस का फार्मूला, और सीपी डिस्टेंस वन है, तो देखो यहां से यहां तक की डिस्टेंस क्या हो गई, देखो फाइव प्लस वन मतलब सिक्स, और हमें चाहिए था पी क्यू का स्क्वायर, तो पी क्यू का स्क्वायर क्या हो गया बोलो थर्टी सिक्स। यही हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर है, ध्यान दीजिए, है ना, क्योंकि हमें पी क्यू डिस्टेंस का स्क्वायर चाहिए, उसका भी मैक्सिमम, है ना, मतलब एक्स वाई पॉइंट इस सर्कल पर कहीं है और ये point five comma minus four है, तो हमें एक्स वाई और फाइव माइनस फोर के बीच की डिस्टेंस का स्क्वायर और उसकी भी मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, है ना, ये डिस्टेंस और उसकी भी मैक्सिमम वैल्यू। तो देखो फाइव माइनस फोर यहाँ है और सेंटर यहाँ है, तो अगर हम एक्स वाई को यहाँ लेंगे तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या होगी बोलो मैक्सिमम होगी। तो एक्स वाई को हम बिल्कुल डायमेट्रिकली अपोजिट लेंगे, तो इनके बीच का डिस्टेंस निकाला, ये रेडियस वन इसमें ऐड किया तो सिक्स और उसका भी स्क्वायर, तो आंसर क्या आ गया बोलो थर्टी सिक्स। हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या है बोलो थर्टी सिक्स है, है ना। तो काफी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना, है ना। तो वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन मैं कवर कर रहा हूं, इसीलिए लिखो जरा बच्चे ध्यान से इसको।